हुआ है है मौतिन अंदन बहुडा बिस्ट्री देले स्री नगर गहवाल के राजने विभाद द्वारा आज योजित इस आनलाइन लेक्चर स्रीज में मैं आप सबके साथ संबध्ध हूं विशेश करके प्रोफेसर एमेम सेमवाल जी प्रोफेसर आरेम गेरोला जी विभाद के अन्य सारे सिक्षग्ण और माननेया कुलपती प्रोफेसर अन्पूना नोटियाल जी जो इसी विशेश की सिखर सक्सियत हैं और वे सभी जो आज इस कारक्रम से संबध्ध हैं दर्सक के रूप में स्रूता के रूप में अथ्वा अध्यता के रूप में मुझे अधिशे प्रसंदता है कि मैं आप लों के साथ इस कुरूना फेज में संबाद कर रहा हूं मेरे नितांत प्रिय प्रूफिसर एमेम सेमवाल जी ने इसके लिए कहा था और कभी अपने प्रियजन की बात करती नहीं है रहती ही है क्योंकि अपने प्रियजनों की बात रहने में अपना गौरों भी होता है अपने पुसुख भी मिलता है बिसेश कर राजनीत बिग्ञा जब कोई संबाद होता है तो हम लोगों के लिए विशे सर्श का विशे होता है उस विशे का विद्यार्थी होने के नाति अध्यता होने के नाति अथ्वा उस विशे से संबध होने के नाति आप सभी को पता है कि आज की दुनिया एक संसे की दुनिया कही जाती है जिसमें प्रत्यक्ष संबाद, प्रत्यक्ष मिलन और प्रत्यक्ष कारिक्रम लगभग कठिन से हो गए हैं आज हम भी आपनों से इस आभासी प्लेट फार्म पर मिलना हैं आप सभी को मैं देख रहा हूं आप सब को मैं सुन भी पाऊंगा लेकिन जो प्रत्यक्ष संबाद मिलन वारता का सुख होता है वो अनिस्चित रूप से इस आभासी प्लेट फान पर नहीं होता फिर भी एक अद्रिस ये अति घातक बिसाण ने पूरी दुनिया को पूरी मानावता को और हमारे आप जैसे सबी लोगों को एक आभासी फलक पर लाकर खड़ा कर दिया है जहां से हम मिल सकते हैं अथवा इस बिस्व आपदा से मुक्ति का उपायक हो सकते हैं और इस आपदा में भी एक दूसरे का संबल बन सकते हैं आज जितने उपक्रम हैं विकास के सिक्षा से लेकर कारक्रमों के संपादम तक कूट नीति राज नीति रन नीति विदेश नीति सबका संचालन इस आभासी सब्सक्रादेटा इसलिए भी है कि आपदा का सबसे बड़ा कारक एक मात्र कारक वायरस कोवीद नामक विसांड कोवीद 19 नामक विसांड अध्रिस तो उसके प्रभा मंडल में जो दृष्यमान ब्यवस्ता है वह हिल्ती हुई व्यवस्ता दृष्टियत हो रही है ऐसे में हम सभी उसका मुकाबला भी इस प्लेट फार्म के माध्यम से करने की कोशिश कर रहे हैं और जहां कहीं भी हम अवस्थित हैं, इस्थित हैं, अध्यासित हैं वहां से अपने मनोबल के दोरा, सारी रिक्स्रम के दोरा एक निस्थित दोरी एक दूसरे के बीच में रखकर, अपने दाइरतों का निर्वहन कर रहे हैं एक मास्क हम लगा करके चलते हैं जैसा आपने देखा रहा हैं मैं मुझे यह आवस्थिक भी है, सैनिटाइजर का प्रोग करते हैं बचत के लिए हम बिलकुल समाज से दूरी तो नहीं, समाज में एक दूसरे से एक निस्थित दूरी रखते हैं और यह प्रक्रिया चल रही है इस आपदा से दुनिया किस दौर में पहुँच गई है, थोड़ा हम उस पर विचार कर लें राजनीट को संभावनाओं का खेल कहा जाता है और अंतर राश्टी राजनीट तो सक्ति की राजनीट होती है राश्टी अस्तर पर, अथोड़ा अंतर राश्टी अस्तर पर संभावनाओं और सक्ति सत्ता की प्राप्ट और सत्ता के नायक और सत्ता के किरदार राज और जनसंख्या सभी इस दायरे में आजाते हैं इसलिए जब भी हम अंतर राश्टी राजनीत की बात करते हैं अंतर राश्टी मंच की बात करते हैं तो तुरित हमारे दिमाग में यह ब्योस्ता आती है कि वह अंतर राश्टी जिसके करता एक मातर राज्य और किवल राज्य हैं उनके बीच में संबंध भी किस प्रकार के चलते हैं कि राश्टी राजनीत की तरह वहां भी सत्ता प्राप्त के खेल होते रहते हैं कोई में अपनी धमकदार उपस्तिती अंकित कराने के लिए सामरिक मेधा का प्रयोग कर लेता है अत्वा कोई राश्ट सांस्कृतिक द्रिश से इतना समुन्नत हो जाए कि अन्य देश उसकी तरफ निगाह लगा कर देखें अत्वा किया कुछ बैचारी का अधार पर इस प्रका अतीत में ना जाएं तो दोती बिश्वयुद्ध के बाद कि जो दुनिया थी उसमें सक्तिके दो गुट बन गए मुलताइब शार्धारा प्रभावित खुट थे एक पुझी वादी उदार वादी बिशार्धारा और दूसरी सामेवादी द्रटा वादी विशार्धारा थी सामेवादी विशार्धारा के पुशक रास्टों को आईरं कंट्री का देश कहा जाता था लौह आउरं का देश जहां पोजी वादी उचारवादी देशों में लोगतांत्रिक प्रक्रिया थी खुलापन था वहां सामेवादी देशों में बहुत ज़्यादा प्रतिब टूठे एक संजुक्त राज अमेरिका के नेत्रित तुम्हें नाटो और सोब्यत संग के नेत्रित तुम्हें वार्षा पैक्ट या अवधिलंबी नहीं चली इस तरह एक सामरिक वार्षा पैट नहीं रहा लेकिन दूसरा सामरिक गुट नाटो बना रहा सामरिक घुटों का अस्तित्त तो इसलिए होता है कि उसके समान उसके प्रतिसपर्धां में खड़ा होने वाला कोई दूसरा समुं हो प्रतिसपर्धी राष्ट हो अथ्वा वैरी समोह हो लेकिन यह इस्तिती नहीं रह गई सोब्यस संग रूस में बदल गया वहां भी लोग तांत्रिक ब्रॉस्था अस्थापित हो गई और आज पुतिन के नेत्रत में वह राष्ट दुनिया की एक महत्पूर्ण महा सकती है अमेरिका के नेत्रत में नाटू रहा नाटू का उचित सिद्वा फिर आतंकवाद के बुरुध हर्यान में और पूरी दुनिया ने साथ भी दिया अमेरिका का आतंकवाद के निर्मूलन में लेकिन सोब्यस संग के बिखराओं के बाद जो धूई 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 दुनिया थी उसका सबसे महत्पूर केंद्र संजुक्त राज अमेरिका है और इसमें कोई संसय भी नहीं रह गया था लेकिन भावगोलिक द्रिष्ट से जिसे हम जियो पालिटिक्स कहते हैं दुनिया जब भी होगी बाइपूलर ही होगी यूनी पूलर वर्ट हो ही नहीं सकता जियो पालिटिक्स कहां स». तो इसलिए बैतर सब्सके लिए होना चाहिए था जो है यूनि पूलर वर्ट हो गई दुनिया स्थान पर्ट होना चाहिए यूनि पीलर वर्ट एक अस्तमभी दुनिया बाद में जो McK示ं से और नौदित सक्तिधारी राष्ट थे उनकी भी महत्ता बही इसलिए दुनिया मल्टी पोलर के अस्थान पर मल्टी पीलर वर्व बन गई जिसमें अभी भी केंद्रियस तंभ संजुक्त राज अमेरिका है और उसके समान थोड़ा किनारे खड़े होने वाले दीखने वाले इस तंभ अन्य राष्ट हैं जिसमें पीफाइफ राष्टों के सेश चार राष्ट रूस चीन बिटेन फ्रांस और नौदित सक्तिशाली र राष्ट भर जापान जर्मनी ब्राजील दक्सिन अफ्रिका और तेजी से सक्त की राजनीत में अपनी पैट और अस्थान बनाने वाला इस्राइल इस सारे महत्कून राष्ट बन करके इस बहु अस्तंभी दुनिया के निर्णायक अस्तंभ बन गये आज की जो दुनिया है वह अब अस्तंभी दुनिया है पहले सक्ति राजनीत का निर्धारन सामरिक सामर्थ के आधार पर होता था किस राष्ट के पास कैसी सामरिक सामर्थ है किस प्रकार की सैन ने छमता है और किस प्रकार की पेनिट्रेशन पावर पेनिट्रेशन पाल्शी पेनिट्रेशन विपन्स जिसे कहते हैं किसके पास ज्यादा है मिसाइल किसके पास ज्यादा है टैंक की छमता किसके पास ज्यादा है सेटिलाइट किसके बहतर है यह सब मानक बन गए इस सामरिक प्रतिसपरधा की दुनिया मे सबी रास्टों ने तेजी से छलांग ले आई और मिसाइल महत्पूर्ण आयुद हो गया जिसके आधार पर सामरिक अस्परधा के रास्ट अपने को कमतर बेहतर मानने लगे अमेरिका रूस इस दिस से बहुत आगे माने जाते रहे हैं हिंदुस्तान भी अमिसाइल की दुनिया का एक महत्पूर्ण रास्ट है बिटेन फ्रांस तो है ही हिंदुस्तान की अगन मिसाइल और ब्रंभोस मिसाइल इन्हें अंतर रास्टी सामरिक संदर्भों में इन्हें आगे मिसाइल कहा जाता है जिसके बारे में पूरी दुनिया को बहुत इथार्थ का पता नहीं हैं तो यह सामरिक दुनिया है जिसमें हम अंतरिक्स में बैटकर धरापर घटित होने वाली घटनाओं का मुल्यांकन करते हैं देखते हैं और उस हिसाब से हम अपनी दुनिया बनाते हैं हिंदोस्तान ने भी अस्पर्धा में महत्पूर्ण अस्थान बनाया क्योंकि पी फाइब नेशन्स जिन्हें सुरक्षा परिशत के पांच अस्थाई राष्ट कहते हैं अमेरिका रूस बिटेन फ्रांस और चीन यह इसलिए महत्पूर्ण थे में ही कर लिया लेकिन वह चमता हमारे पास है इसकी घोषना हमने मई 1998 में की जब अपने पर्मार परिक्षन के बाद कैप्सन हमारा जो था बुद्ध मुस्कराय उसकी घोषना करते हुए तब कालीन प्रधान मंत्री माननी अटल भिहारी बैस परीजी ने कहा कि अब हम सामरिक संदर्व है कि धरातल पर नात्की आयुत मिसाइलें अंतरिक्ष में अपनी सेटिलाइट की पहुंच अपना सेटिलाइट नेविगेशन सिस्टम इस द्रिष्ट से हम धरापर और अंतरिक्ष में अन्य महासक्तियों के समान ही है अब हम चंद्रयां से गगन यान बन मिया के प्रथम राष्ट हैं यह सारी हिंदुस्तान की सामर्थ है सागर तल पर भी हम उतनी मजबूती के साथ हैं जितना भूतल पर और व्यों में यह हमारी चंता है अब हमारे पास इलेक्रानिंग जामिंग की विशेश प्रणाली है जिसके चलते हमारे प्रमुख अस्थ पहला था कि हम पहले परमाल बम का प्रियोग नहीं करेंगे युद्ध की इस्तिती में दूसरा हम किसी भी ऐसे देश पर परमाल आयुद का प्रियोग नहीं करेंगे युद्ध की इस्तिती में जिसके पास परमाल आयुद नहीं हो और तीसरा था कि यद किसी ने हमारे उप जब हम प्रति प्रहार करेंगे तो इस प्रकार का दुस्साहस करने वाले रास्थ को अपने अस्तित्य के बारे में बिचार करना पढ़ेगा अर्था 1998 में ही हमने नाभिकी या सामर्थ की ब्रिश से टोटल एनिहिलेशन का सिध्धान्त ब्योहार में एडाट कर लिया था कि जो राष्ट हमारे उपर ऐसा दुस्राहस करेगा उसके पूर्ण बिनास की कारवाही करेंगे यह एक असपस्ट संकेत था उन रास्टों के लिए जो हिंदुस्तान के प्रति अच्छा भाव नहीं रखते जो हिंदुस्तान को त्रस्ट करने की कोशिस करते हैं अथवा कोशिस करेंगे ऐसा भाव रखते हैं उसी समय से हम सामरिक इस परधा के महत्पूर्ण खिलाडी बन गए और जब हमने तेजस नामक युद्धक बिमान बनाया जिसे चौथी और पांचवी पीड़ी के बीच का युद्धक बिमान कहते हैं तो हम बिमान की दुनिया में सामरिक बिमानों के संदर में एक प्लास्ट के हूप में बेदित थे चर्चित थे और दुनिया में अस्थापित थे तो वह जो पावर संतुलन था दुनिया का कि पास महासक्तियां ही दुनिया का भरत से धारित करेंगी उसका छटा सदसे हिंदुस्तान बना इस प्रकार की छंता रखने वाला इस्राइल है और मित्रता के कारण अन्य सभी छंताओं में भारत जर्मनी और जापान एक धरातल पर खड़े हैं तो इसलिए सक्ति संतुलन सक्ति अस्परधा सक्ति मानक और सक्ति नियंता होने की इस्थिति में अब इतने रास्ट दुनिया में आकर खड़े होगे पहले सामरिक दृष् की छंता और सक्ति निर्धार्कों का मुल्यांकन और आकलन की अलापा लेकिन 1991 से जबसे दुनिया में LPG का दौर चला उदारी करण निजी करण और भूमंदली करण का तब से आर्थिक सामर्थ ज्यादा महत्पून हो गए उदारी करण के दौर में संचार क्रांत हुई सू चलते सिधिल हो गए पूजी निवेश पूजी प्रवाह सेवा शंदर्व का प्रवाह सुचनाओं का प्रवाह या आसानी से पर यह नई आर्थिक दुनिया बन गई और जिसमें समाज भी आर्थिक समाज के रूप में परिवर्तित हो गया पहले हम क्यों मानों समाज की चर किंद्रों की तलास होने लगी पहले सक्ति अस्पर्धा में हम उन रास्टों की तलास करते थे जो हमारे आयुद खरीदे इस बाड़ी चिक प्रतिस्पर्धा में जो भौतिवादी दुनिया है इसमें सुक्षुधा के संसाधन बहुत तेजी से उत्पारित हुए इनके लिए हमने दुनिया में बाजार की तलास करने सूख ही और इसलिए मानों समाज को धिरे धिरे हमने एक बाजार समाज में बदल दिया और जो मानवी रिष्टे थे मानवी संबंध थे इसको हम ब्यापारिक आर्थिक संबंधों में ढालते चली गए कितना जल्दी कोई रास्ट सं संपन्ध हो जाए और कितना जल्दी कोई व्यक्त संपन्ध हो जाए या धे हो गया हमारे पास कैस हो और हम ऐस कर सकें अर्था धन और सुखोप भूग यह हमारा मामिद बढ़ गया इसी हिसाब से हम काम करने लिए इस प्रकार के देश जिनकी हां तकनीकी कुसलता थी तकनीकी सामर्थ थी उत्पादन बहुत ज़्यादा हो सकता था उन्होंने दुनिया में कच्छे माल के केंदर तला से कच्छे स्रम के केंदर तला से और जो उत्पादन हुआ इसके लिए फिर बाजार की तलास सुरू हुई बाजार की तलास के साथ एक ही प्रकार का उत्पादन बह जले गए जब हमारी आवसक्ता बढ़ जाए हमारी नए प्रकार की मान शुरू हो जाए इसलिए बिग्यापन की दुनिया की फोर लगगई मैं सामान एक ही प्रकार की बहुत दिनों तक नहीं रहता कोई भी आज की तारीख में ऐसी नहीं है पिछले दिनों तयार भी है जिसका प्रभाव पांस साल से ज्यादा हो इसलिए हर पांचमें साल जो पांस साल पहले बने हुई एंटिबाइटिक है जिसका विशेश संदर्भ है वह निश्प हो गए अब उनके अस्थान पर नए सामान बने तो नई मांग उठे तो बिग्यापन की दुनिया का एक विशेश महर्त बढ़ा और इसलिए हमारी नहीं आवसक्ताएं हुई नए बाजार खुले बाजारों की तलास में बर्चत सवादी नितियां स्थापित हुएं किस रा पर निर्धारित होगा कि कौन राष्ट कितना ज्यादा हिट छेत्र की तलास करेगा और इसलिए आर्थिक संदर्भों में ही दुनिया में विश्व युद्ध की संभावना होगी और इस पर फिर विचार होने लगा एक दौर यह भी था एक दौर यह आया कि वह राष्ट ज्यादा महत्तपूर्ण माना जाएगा जिसके पास उर्जा के सुरोष संसाधन और उप्यों की दक्षता चमता ज्यादा होगी और इसलिए कभी कभी लगता था कि खारी का छेत्र जहां पेट्रोल डीजल का सुरोथ है वह आने वाले दिनों में अचानक युद्ध का पता है कि जो भी सुरोथ भूगर्व से निकलता है उसके सूखने की भी संभावना होती है इसलिए बैकर्पी कुर्जा के सुरोथों की तलास होने लगी जिसमें सोलर एनर्जी विन एनर्जी जैसे प्राकृतिक उपाए हैं फिर जो हाइड्रो एलेक्ट्रिक है इसके बार प्राक के लिए हमारे हां पौधे हैं धान के डंठल से गहों के डंठल से भी उर्जा हम बनाएं गन्य से उर्जा बनाएं इसकी भी तैयारी होने लिए हर देश बैकल्पिक उर्जा के साथनों की तरफ बढ़ा कोशिस होई कि यह जो सुरूत है डीजल का पेट्रूल का इस उसका जो समू है उसका नायक है फ्रांसा नायक है या सहयोगी नायक है या समकच्छ नायक है तो ऐसे राष्ट मिलकर अब सोलर एनरजी के छेत्र में भी बहुत महत्पूर कारी कर रहे हैं यह भी छेत्र हैं जहां दबाव और प्रभाव की राजनीत बनती है जहां रास्ट ऑध्योगिक संसाधनों के अधार पर तक्निकी जानकारी के अधार पर और आर्थिक सम्रिद्धी के अधार पर एक से निगति लूर या सब तय होता था प्रतिविक्षिट आय के हिसाब से जीवन अस्तर के हिसाबung और सुख के साधनों के हिसाब से इस वाइरस ने कोविड-19 नामक वाइरस जिसके मूल में हमारा परोशी एक देश है उसके चलते पूरी दुनिया की ब्योस्ता ही हिल कर लखे आज दुनिया में जितने प्रकार के रास्ट हैं जिनें भौगोलिक, आर्थिक, सामरिक, बैचार बधिस से या संगठ नात्मक दिस समून्नत रास्ट मांते हैं आख सभी एक ढरातल पर खड़े हैं सब के सामने एक ऐसे में कुछ ऐसी भी राष्ट हैं जो अकारा सीमा पर विवाद उत्पन करने की कुशिश करते हैं या जानते हुए कि इतिहास बार बार नहीं दोहराता है या जानते हुए कि कोई अध्या इतिहास का अंतिम अध्या नहीं होता है या जानते हुए कि कोई आज लिखा जाने जिसे जुकना नहीं आता जिसे पुरानी बातों को भूलना नहीं आता जिसके अंदर पुरानी गलतियों को करने वाले समुहों को रास्टों को छमा करने का भाव जिसके अंदर नहीं आता या पता है प्रतिसपर्दी रास्ट को मोदी जी के पास इस्वर ने सिर्फ सक्ति और सफलता की सामर्थ दिया है और यह अंस दिया है जिससे वह किसी भी मुकाम को हासिल कर सकते हैं और जो भी हमारे प्रति प्रतिकूल भाव रखेगा उसको उसी की भासा में समझा कर और उसके बिनास का कर सकते हैं यह जानते हुए भी एक ऐसा रास्ट है जो सीमा पर हिंदुस्तान के साथ हल्चल की कोशिश करता है अर्थाथ मान लेना चाहिए कि अब उसकी नियति उसे पतनों मुक बनाने वाली है मैं चर्चा कर रहा था सामरिक संदर्भों की आर्थिक संदर्भों की बैचार दूनिया के जितने भी रहा सबस्क्रांति नुजितने सक्तिसाली रास्ट हैं ज्यादा ही आकरांट। हैं संदुक्तराज अमेरिका कि त्झ कने हमारे मित्र रूस अमेरिका-फ्रांस व कि चैसे इसृेट 97 थी अमेरा अधसेगड फेहान श्वर्नाश्ड शेया है क्षिती भी बहुत ठीक नहीं लेकिन तुलनात भी हुई आस्टेलिया के प्रहानमंतरि से और इस बाता को आश्टेलियाई, समुषा और गुजराती खिचरी की पूटनीत राजनीत कहा जाता है और उसी के चलते आज कूटनीत का एक न्या नाम भी हो गया है जिसी वर्चुल डिप्लोमेसी कहते हैं अभासी कूटनीद इस पर चर्चा और थोड़ी आगे करेंगे तो आज जो संदर्भ है कि इसमें दुनिया के सामने यही लक्ष है कि अब तक हमने जो सामर्थ अपनी मानी सुख सुधा के साधनों के आधार पर मानी आवा गमन के दुरत साधनों की रसना के आधार पर मानी उर्जा के उपभोक के संदर्भ में अपनी सामर्थ को माना प्रतिव्यक्ति आय के हिसाब से माना हमारा पूझी निवेस कहां कहां तक है इसके आधार पर माना हमारे साथ कित अन्य रास्तों की मुद्रा का कितना भंडार है जिसे बिदेशी मुद्रा भंडार करते हैं इस आधार पर बैस्विक सक्त प्रतिस्पर्धा की तूलना हो रही थी सामर्थ की तूलना हो रही थी एक ही जटके में प्रकिर्ट ने यह सब खतम कर दिया अब जिसके पास जितनी समर्ध है उसके दिमाग में है अत्वा उसकेऊ स्थानों में है वह उपयोग और भोक के लिए लिए एक बेरट के पास हजार मकान हो सकते हैं दस मकान हो सकते हैं आज तो एक ही मकान में धाना पड़ ला है हो सकती है आज यह की गाई अप्रूव करना पड़ा है भ ね होसारे बिमान तल पर खड़े हैं अच्छी गार्णियां हो सकते हैं त्रेंड हो सकते हैं सत्थी अर्थाथ आज सब दरातल पर कड़ी है कि वल एक ही आशा अभिलासा के साथ हम बढ़ रहे हैं कि यह जो विशाण हुए पूरी मानवता के जीवन के सामने जिसने संक्ट उत्पन कर दिया है इसका समाधान हम कहां से लाएं और वह समाधान है ऑउसक विज्ञान हमारे पास हमारी जनसंख्या का जो भी अंस जो भी हिस्जा पीडित हो जाहें तो तुरित निदान का उपाय कहां से लाएं हाश्पीटलों में वेंटीलेटर कितने होने चाहिए है आम तो पर हर हास्पीटल में एमर्जेंसी वाग होता है तो कुछ लोगों के लिए होता है माना जाता है अगर जैंसी तो बहुत कम होती है ररे एस्ट इमंग संक्या सभी हाथ हास्पीटल में नाम मात्र की ही हुआ करते थे अब वेंटिलेटर बढ़ाया जा रहा है पी पी पर्सनल प्रोटेक्शन एक्विपमेंट यह होना चाहिए हम किसी से मिलने जाएं तो टेस्टिंग किट ऐसे होने चाहिए कि इस आपदा के बारे में जानकारी ह करते हो सके हैं अगर कोई संक्रमonneяти बेखती है तो उसके बारे में हम ठोज सुसनाएं ले सकें और निदान कर सकें आज के हालात हैं नास्टे इसी के त्यारी में जी ने जब लागडाउन की खोसना की और कोरोना के चेन को तोड़ने का सफल प्रयास किया और उन लोगों के लिए जो आज की इस्तिती में हमारे लिए अपने प्राण की अपनी सुरक्षा की परवाह ना कर बाहर निकले उनके लिए माननी मोदी जी ने ताली ठाली और फिर की बेवस्ता की उनके सामने नमन होने का भाव बिग्सित किया सबHHे में तो हमें लगा कोरोना वारियर्ס कौन हो सकते बवाले सिमा की सुरक्षा के लगे हुए जो हमारे जवान हमारे परिवार के लोग इन सब के प्रत्य हमने नमन भाव रखा रखना चाहिए और वह हमारे लिए बंदनी है स्वैक्षक सफाई कर्मी या जो सेवा छेत्र में लगे हुए लोग हैं जिने हाउसकीपर्स करते हाउसकीपिंग से जुड़ी हुए लोग यह सब हमारे लिए बंदनी है वे लोग जो हम हमें अधुनातन सुसनाओं से ऑवगत्रा रहे हैं हमें कंद्र राज्सषरकार अस्थाने पफ़्सांस के निरीकपर संदेशsk्कों को पहुचा रहे हैं हमें आगाह कर नहीं सबस्क्र कर हैं हमारी बाद पूचा रहे हैं हमारे साथ खड़े हो रहे हैं जहां कहीं है उर प्रता का इतिहास है इतनी सकार आत्म भूम का मेडिया की रही हो मुझे याद नहीं है वो बंदनी है उनका बिस बहुत ज़्यादा स्रे है वह भी वास्तविक्स कोरोना वारियर्स हैं और हमारे राश्ट नाय जो प्रतिपल अग्री मोर्चे पर खड़ा होकर देखते हैं आज की स्थिती में दुनिया ने अगर पहले कहीं निगाद वड़ाई तो मोधी जी की तरफ भारत की तरफ कि आपके हाँ जो मलेरिया से निदान की उसदी है उसे आप दुनिया भर में बेजें और पूरी दुनिया ने भले डबलू ये चोस के बारे में चेन के प्रभाव म हैं वह आज की तारीख में हमारी प्रतिरोधक छमता बढ़ाने में सबसे ज़्यादा सफल है तुल्सी का पत्ता नीम का पत्ता गिलोए ग्रित कुमारी यह सब सबसे महत्पूर है अधरक हल्दी का पाउडर इस सब इम्यूंती बढ़ाने वाले पदार्थ हैं आज दुनिय जहां मैं अवस्थित हों जिसे जन जाती अंचल कहा जाता है इसके सेवन के कारण यहां के निवासियों में प्रतिरोधक छमता बहुत अधिक है पूरे भारत में तोलसी दल सुलब है तोलसी का ब्रिक्ट पौधा है जिसका सभी नमन करते हैं उससे बहतर एंटिबाइटिक पत्ति कोई होई नहीं सकती पूरी दुनिया ने माना कि आज अगर संक्रवित्र लोगों के अंदर इस विशाओं का प्रभाव कम करने की चमता है तो हिंदुस्तान के और सभी छेत्र से निरधारित और सभियों में है इसलिए चाहिए मलेजिया की दवा हो अत्वा बनो सभ प्रभाव का प्रयोग हो इसके माध्यम से ही यह चमता अन्य देशों में आ सकती है आज दुनिया में ने स्विकार किया कि योग के माध्यम से भी प्रतिरोथक चमता भड़ती है इसलिए इस कुरोना काल में हिंदुस्तान की तरफ सब की निगाहें आगे अब सभी और सद उद्योग पर ध्यान दे रहें दूसरा उद्योग जिसके बारे में भारत बार बार बात करता रहा कि उद्योगिक आस्थानों के साथ ही साथ किसी छेत्र में भी समन्मित विकास की आव सकता है कुरोना के प्रभाव में जितने उद्योगिक आस्थान है उ फिल्किन महानगरों के निर्मारों मैं लगने वाले कामगारों की विवस्ता के लिए कोई ठोस यूजना नहीं बने। इसलिए महानगर इस संकत काल में ऐसे कामगारों को अपने हाँ विवस्तित रूप से लख नहीं आईुआ है। एक दूसरे प्रकार की यातरा शुरो हुई, जिसे प्रतिगादी यातरा कहते हैं, मूल अस्थान को छोड़कर हम किसी अस्थान पर गएते हरित करांत के लिए और द्योगिक तरीके से सुलब कराए गए नई समस्य आई जो विकास की परिभासा थी महानगरों में होता है विकास पहले कभी हुआ करता था नदियों के किनारे बिक्सित होती है सब्धा आज कल हो गया है सबकुछ बने लिए अपना मूल अस्थान पर लोग आने लगे और वहां उन परिवारी जनों के साथ मिलकर जिनकी सुक्षुधा के लिए वह बाहर गये थे वह सुरक्षित रहने लिए अर्था जिस अस स्थान पर प्राचीन कहावती सही है मा की गोद में जितना सुख है वह अन्यत्र नहीं है भारत हमारी मा है यह सुख हमें सरवत्र एक समान मिलता है और मिलता रहेगा लेकिन यह जो धरा के ऊपर बिचन का बिधान है अब नए तरीके से इस पर विचार हो रहा है कि जहां भ एक महपून हिस साहर ऐसा काम ऐसी नितियां अन्य डेसों में भी बननी चाहिए फुरी दुनिया में इस मानों कल्यान के संदर्वों में अपने लोगों को सुख़ा देने के संदर्वों में आज दुनिया एक अग्रही आदर्स रास्ट है ओस्षद और बनौसद का प्रोग किस तरह से किया जाए इसका एक स्रिस्ट रास्ट है जिसके पर दुनिया के अन्य देसों की निगाह लगी हुई है इस कोरोना के 19 के बाद का जो सक्ति संतुलन होगा उसमें प्रमुख छेत्र होंगे और सजी और क्रिशी के छेत्रे हमारे हां कहा जाता है कि हिंदुस्तान की स सब्वेता है उद्योग और अध्यात्म की सब्वेता है अहिंसा और सहयोग की सब्वेता है साथ साथ चलने की इसी सब्वेता को दुनिया आप स्विकार करेगी पूरी दुनिया ने मान लिया है कि अगर कहीं टक्राव होता है तो उसका समाधान हिंदुस्तान की सब्सक्राइब करना पड़ेगा कि हिंदोस्तान की पंच सील का जो सिद्धान्त है साथ साथ रह लेना जिसका अंतिम है पीस्पूल को एक्जिस्टेंस बहुत ज्यादा महत्पूर है अब दुनिया को स्विकार करना पड़ेगा कि हिंदोस्तान की सांतिपूर्ण सह अस्तित्व की बिचारधारा ही दुनिया के लिए उप्योगी बिचारधारा है हम सहयोग तब करेंगे जब एक दूसरे से बैमनस खont ऑ सित्था का सिध्दांत आजदुनिया को दे रहा है मानवता कि रक्षण के लिए एक साथ खड़े होने का सिध्धान दे रहा है आज की तारीक में हिंदोस्तान का जो किसी उपज है दुनिया में स्रेश्ट तम है क्योंकि जैविक खेती के आधार पर जैविक खादों के आधार पर हमने जो उत्पादन की प्रक्रिया शुरू की है इतना अधिक दुनिया में कहीं भी नहीं है हरित क्रांद का मूल स्वरूफ हिंदोस्तान में दिखता है क्योंकि हमने बहुत पहले से ही सस्टेनेबल का सिध्धांत बहुहार में उतार लिया था इसावास्योप निशद में जो लिखा है उसे हम मान कर चले थे कि हम प्रकृत्त संसाधनों का उप्भोग तो करें लेकिन आने वाली पिढ़ी के लिए भी हम इतना ही छोड़ करके जाएं तब जाकर यह सभ्यता अक्छोंड बनी रहेगी मानोता का विकांस होता रहेगा इसलिए एक विचार धारा है बैचारिक धरातल पर हिंदोस्तान की विचार धारा दुनिया में मानने होगी जो पूजी वाद में अतिभोग का सिध्धान्त है अब वह नहीं सिलेगा सबने समझ लिया कि एक प्राकृतिक आप्दा म भोग के सारे सिध्य निश्कृ हों गए निस्प्रभावी हो गे और जितने संसाधन है वह सब अउपयूप्थ के विए के वाऊ एक ही साथ साठोल रहने का उपाए साथ सासे संभाट का उपाए धैर और संतुष का उपाए जो हिंदुस्तान की संस्कृति से नहसृत है के वोस्ता है बहुत ज़्यादा माहिने रखेगी हमारी हां संजुकते परिवार का जड़र का संबंदों का संजाल जो अर्थपूण राह है अब यह दुनिया के लिए माहिने रखता है जो हमारे हाँ लोगों को सोचना पड़ेगा कि जो कमाता है उसका धर्म खिलाना भी है और जो खार है है उनका धर्म है कि समय से कमाने का उद्यम करेंगे। लोगों की आजीव का नियोजन के संदर में हिंदुस्तान एक आदर्स रास्ट बनने वाला है यह नीत भी अब दुनिया के पास पहुंचेगी कि हमें अपने इस धरा पर इस धरा को हरा भरा रख करके काम करने की ज़रूरत है अभी बेस्व पर्यारोन दिवस्वीता है जिसक संदेश भी यह होता है कुछ समय हम प्रकृत के लिए निकाल लें इस धरा को हरा भरा बनाया हरा भरा होने से भी मन हरा भरा होता है हमारे अंदर कुब बृति नहीं आती और नकारापनों विचार नहीं आती हम सब जानते हैं कि कोरोना के प्रभाव में दुनिया में एक चीज बहुत तेजी से बढ़ी है वह है अवसाद की इस्तिति कि और भारतिय समाज में अवसाद ग्रस्त लोगों की संख्या न्यूंतन ह दुनिया के अन्य देशों में जहां बहुत ज़्यादा संबृधी मानी जाती थी भौतिक वाइधा बही थी शुक के साधुनों के प्रती रुचिया बही थी वहां के लुग ज़्यादा आवसाद की स्थ सिप्ने तो कि माल नहीं जाता है बाजार नहीं जा पाँ माल उनका विक्रे नहीं हो रहा तो यह जो संबंध बन गयाता मनस्य माल मुद्रा मशीन मार्किट अब इसको नए सिरे से परिवासित करने वाला कोई देश होगा तो भारत होगा विचार और अर्थ तंत्र अर्थ की पूझी का केंदरी करन नहीं होना चाहिए हमारे ट्रस्टिशिक्स का सिध्धान्त है तेन यहां भूझी था का सिध्धान्त है जो इसलिए आप होनी चाहिए उभ्भोग समाज के लिए होना चाहिए प्रयोग राष्ट के लिए होना चाहिए यह भाव हंदुस्तान का है और पूरी दुनिया अब इससे संचालित होगी एक नए प्रकार का संचार तंत्र करने की स्थिदी में बरत्मान बेवस्था में वे राश्ट महठपूर्ण माने जाते हैं जिनके पास संचार की बहुत बिक्सित पणाली है लेकिन इस संचार की पणाली में कभी भी सेंध लग सकता है हैकर्स की संख्या बहुत जादा है एक हमारा परोशी राष्ट है जो हैंकिक का चैंपियन माना जाता है अब नए सिरे से वह राष्ट मात्पूर्ण होगा जो एंटी हैकिंग मिसाइल डेवलप कर लेगा अधवा इस आभासी दुनिया के समानांतर भी एक दुनिया बिक्सित करेगा कि केवल हम इस डिश्टल प्लेफार्म पर ही खड़ाओकर बात ना करें हिंदुस्तान की जो पुरातन परंपरा रही है उसकी और भी जाएं हम मेडिटेशन से उस मुकाम तक पहुंचें कि अपनी बात दुनिया में बैठे हुए किसी भी कोने पर अपने मित्र बेक प्रशित होगी और इसमें भी हिंदुस्तान की भूमका सरवाधिक महत्तपूंद होगी उर्जा के छेतर में सोलर एनरजी विंड एनरजी और हाइड्रो एलेक्रिक मामले में हिंदुस्तान दुनिया का अग्रणी रास्त होगा नुक्लियर एनरजी यह भी एक बैकल्पी भूमका बहुत महत्तपूंद होगी हम आप सभी जानते हैं कि दुनिया में एक नुक्लियर सप्लायर्स क्रूप है और इसमें हिंदुस्तान की सदस्ता की बुरुद्ध ख़ड़ा होता है हमारा प्रोशी रास्त इनका नाम लेना में ठीक नहीं समझता है क्योंकि वह बस्त थोरियम का पुर्चुर भंदार दिया है और जिससे हैं माने वाले 4-5 सालों में ही परमाड उर्जा के संदर में आत्मनिर्भर रास्ट हो जाएंगे दुनिया का एक लौता रास्ट है जिसने थोरियम से भी पर्माण परिक्षण किया यह सामर्थ है इंदोस्तान के पर्माण बेग्ञानिकों की यह सामर्थ है यहां के नेत्रितु की इसलिए हम उर्जा के संदर्भ में बहुत जादे दूसरे रास्टों पर निर्भरता से सब्सक्राइब की उधारता सायोग और निकरता की चलते जितने भी हमारी मितराश्ट के सब्सक्राइब चोड़े दो रास्ट को चोड़े तो सभी में तरहां है और वों कुंद हैं तो ऐसी इस्तिति में हिंदोस्तान और्जा की दुनिया का अग्रणी रास्ट बनने वाला है आज की जो इस्तिती है सेटिलाइट की दुनिया उसमें भी हम बहुत महत्पून हैं हम जानते हैं कि हमारे सेटिलाइट कैसे सुरक्षित रहेंगे हमारे परोसी रास्ट ने कीलर सेटिलाइट का प्रूब किया और भूल गया कि इस्प्रकायर की जो तक्नीक होती है उसकर किसी एक राफ़का प्रेटेंट नहीं होता है। दुनिया के अन्य देशों के बैग्जानकों के पास भी सामर्थ होती है। वह सामर्थ है। सबी उन लास्टों के पास है जो आज अंतरिक्ष में चाहल करने यह पूल की सामरत है सेटिलाइट के दुणिया में सागर तल्की दूरी नापने में वहां अपनी पंडब्ब्वियों के मामले में और जो युद्च दुट हैं उसके मामले में हंदोस्तान दुनिया के बहुत पूर्ण स्कूर्णस्तों के बात हुआ है कभी सेमुल प्री हंटिंग्टन ने कहा कि आने वाली दुनिया में टक्राव संस्कृतियों के बीच होगा अब वह नहीं चलने वाला हिंदुस्तान का सिध्धान चलेगा कि आने वाले दिनों में संस्कृतियों में संबाद होगा संगम संस्कृति की माता होगी समन्मेवादी संस्कृति की पहचान दुनिया को करनी पड़ेगी तो संस्कृति की दिश से हिंदुस्तान दुनिया का महत्पूर्ण रास्ट बनेगा जहां की संस्कृति में प्रकृत बंदन है जहां की संस्कृति में लेंगिक समानता है नारियों के लिए सम्मान बुदूर्गों के लिए सम्मान बचों के लिए रग्वाव यह इंदोस्तान की संश्कृति है और जहां की संश्कृति में सद्वे साथ साथ चलने का भाव है लskt वह करगे चलेगी संक्रतिक संदरगों में भी दुनिया को निकट लाने में हिंदोस्तान की महत्पूर भूंका होगी एक सक्ति का छेत्र है संजुक्त राष्ट संग और उसकी सुरक्षा परिश्ट जेतने बिशिष्ट अभिकरन है अभी डवलू येचो में नेत्रितों की इस्तिती में हिंदोस्तान है और पूरुब्योस हिंदोस्तान की पहल पर पुना संजुक्त राज अमेरिका उससे जुटेगा और वहां सही बात ही कही जाएगी डवलू येचो दुनिया में ब्यार्जियों के निर्मूलन में उप्योगी संक्टन बनेगा कोई बात छिपाने का संगठन नहीं बनेगा इसी तरह अंतर स्यादा दूर नहीं जब सुरक्षा परश्चत की अस्थाई सदस्यता हिंदोस्तान को मिले भारती जनता की एकता राष्ट की अखंडता संब्रिधी सोच बिचार सामरिक सामर्थ आर्थिक संब्रिधी सबके आधार पर हमें वह अस्थान मिलना है अब दुनिया एक नई डिप्लोमेशी कहते हैं मोदी जी की कूट नहीं ती आज की तारीक में दुनिया के एक लोते नायक हैं जो रण नहीं ती कूट नहीं ती और विदेश नहीं ती तीनों में पारंगत हैं वह सब प्रकार की डिप्लोमेशी जाते हैं वह स्विंग डिप्लोमेशी भी जानते ह साफ्ट पावर से हाइट पावर में कैसे कन्वर्ट होड़ जाएगा यह भी वह जानते हैं वह आँख में आँख मिलाकर भी जाना जानते हैं वह मुस्कराते हुए मिलना जानते हैं वह गले में गला मिलाकर भी मिलना जानते हैं आज की तारीख में दुनिया के एक लोते नेता हैं जिनके साथ सभी महासक्तियों के नायक बैठना अपने लिए सुखद मानते हैं अपने राष्ट के लिए उप्योगी और उपादेय मानते हैं यह हमारे पास ऐसा नेतित्व है अभी हाली में एक नई डिप्लोमेशी जो ज् होई आस्टेलिया में जो वहां के पधान मंत्री ने समोसा बनाया और जो गुजरात की खिशड़ी है इस पर भी चर्चा हुई मत्पूर्ट समझोते भी हुए और विशेश कर हमारे सामरिक हिद के समझोते हैं केवल इस वर्चुल डिप्लोमेशी में एक ही चीज नहीं होत हम गर्मजोसी से एक दूसरे से नहीं मिलते हैं दीनर डिप्लोमेशी के लिए उसमें अस्थान नहीं होता कोई संजुक्त बक्तब नहीं आता और जो पर्सनल टच होता है आस पास बैठ कर या तो नहीं होता हम डिश्टल दिवार के आर पार बैठते हैं लेकिन सारी से सिटी लाइट के मार्थियम से इसका प्रयोग भी होता रहा है लेकिन वर्चुल प्लेटफार्म पर अब इसका त्वरित प्रयोग होने लगा है अभी चार महीं को मोधी जी ने नैन संदेलन को संबोदित किया फिर इस कोर्णा से कैसे बचा जाए हमारे पड़ोसी रास् प्रत्यक्ष मिलन होगा सीधा संबाद होगा और बहुत सारे निडायक फैसले होंगे जिससे दुनिया को इस आपदा से मुक्ती मिलेगी और किसी ऐसे रास्ट की अतिवादिता से मुक्त मिलेगी जो अपने आसपास के रास्टों के चैन में बाधा डालता है आतंक बात की स सुरम्नें दुनिया होगी एक सही दुनिया होगी और मानोता को संतोस शुक省 और सुभध देने वाली दुनिया होगी इसके लिए जरूरी है हमारा आपका सभी का अस्तित्त बचा रहे बना रहे और हम सब जहां भी हैं अपने दायतों का निरुहन करते रहें आने वाली दुनिया को कहा जाता है कि यह ग्यान की दुनिया है और ग्यान की दुनिया में वही राष्ट सबसे महत्पूर्ण होगा जिसके पास ग हम सम्मिल कर कुछ ऐसा करें कि आने वाली दुनिया में ज्ञान के संदर्वों में हिंदुस्तान दुनिया की महांतम सक्ती बने जिसकी कामना हमारे प्रधान मंत्री जी की है और जिसका लक्ष उनका है और हम सभी भारत वास्यों का है मुझे पूरा विश्वास है कि आप हिंदुस्तान को सर्व सक्तिमाल संब्रिद्ध स्वक्ष स्वस्थ और स्रेश्टतम राष्ट बनाने में अपनी भूमका का निर्वान करेंगे अपने ध्यान पुर्वक्षना आपको भहुत भहुत धन्यवाल